हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? या देवी सर्वभूतेषु विद्यारूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः।
तो
दोस्तों आपका हमारे चैनल पर स्वागत है।
Class 10th Science लेसन है प्रकाश-परावर्तन तथा अपवर्तन। इससे पिछली वीडियो में दोस्तों हमने अनुभाग के प्रश्न हल किए थे और यहाँ पर हम अब अभ्यास के प्रश्न हल करेंगे। और पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ लेंस बनाने के लिए उपयोग नहीं किया जा सकता? अब देखिए, अगर पानी से भरा हुआ गिलास है और उसमें से हम आर पार देखें तो हमें चीज बड़ी या छोटी नजर आएगी। इसी तरह कांच में से, इसी तरह प्लास्टिक में से, इन तीनों में से वस्तु का आकार बड़ा छोटा नजर आ सकता है, परंतु मिट्टी में से तो आर पार ही नहीं दिख सकता। ये मिट्टी का उपयोग हम लेंस के रूप में नहीं कर सकते। ठीक है, किसी बिंब का अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब आभासी सीधा बिंब से बड़ा पाया गया, वस्तु की स्थिति कहाँ होनी चाहिए? के फोकस तथा वक्रता केंद्र के बीच, वक्रता केंद्र पर, वक्रता केंद्र से परे या दर्पण से ध्रुव तथा फोकस दूरी के बीच में। अब देखिए, कभी भी अगर सीधा प्रतिबिंब आपने प्राप्त करना है तो होता है और फोकस है उसके बीच में वस्तु होनी चाहिए, तभी आपको बड़ा प्रतिबिंब मिलेगा। ठीक है, कहाँ होनी चाहिए? ध्रुव और फोकस के बीच में, तभी आपको प्रतिबिंब आभासी सीधा और बड़ा मिलता है। अगला देखिए, किसी बिंब का वास्तविक तथा समान साइज का प्रतिबिंब प्राप्त करने हेतु बिंब को उत्तल लेंस के सामने कहाँ रखा जाएगा? लेंस के मुख्य फोकस पर, फोकस दूरी की दुगनी पर, अनंत पर, लेंस के प्रकाशीय केंद्र और मुख्य फोकस के बीच में। वस्तु का समान आकार का प्रतिबिंब, आपने क्या ध्यान रखना, समान आकार का प्रतिबिंब सी पर रखने से आता है। सी किसे बोलते हैं? फोकस दूरी की दुगनी, यानी कि फोकस दूरी की दुगनी पर अगर हम वस्तु को रखेंगे तो प्रतिबिंब हमें समान आकार का मिलेगा। नंबर फोर में देखिए, किसी गोलीय दर्पण तथा किसी पतले गोलीय लेंस दोनों की फोकस दूरी माइनस पंद्रह सेंटीमीटर है। दर्पण और लेंस संभवतः हैं अवतल, उत्तल, दर्पण उत्तल, लेंस अवतल, दर्पण अवतल, लेंस उत्तल। अब ऐसे प्रश्न में आपने क्या ध्यान रखना है, अगर माइनस लिखा है, चाहे वो दर्पण है चाहे वो लेंस है, भी अवतल होंगे। क्या होंगे दोनों? अवतल। इसका मतलब ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा।
किसी दर्पण के सामने आप चाहे कितनी भी दूरी पर खड़े हों, आपका प्रतिबिंब सदैव सीधा प्रतीत होता है। दर्पण संभवतः होगा केवल समतल, केवल उत्तल, केवल अवतल या समतल। ठीक है, जब आप कभी साइड मिरर में देखते हो गाड़ी के, तो आपको अपना चेहरा सीधा नजर आता है, है ना? प्रतिबिंब कैसे नजर आता है? सीधा नजर आता है। और जब कभी आप शीशे के आगे कंघा करते हो खड़े होकर, तब भी आपको अपना प्रतिबिंब सीधा नजर आता है। उत्तल जो लेंस, जो बैक मिरर होता है वो उत्तल होता है, और जो घर में शीशा लगा होता है वो समतल होता है। या तो उत्तल होगा या समतल होगा, दोनों ही स्थितियों में प्रतिबिंब हमें सीधा दिखाई देता है। ठीक है, शब्दकोश में पाए गए छोटे अक्षरों को पढ़ने के लिए आप निम्न में से कौन सा लेंस पसंद करेंगे? 50 सेंटीमीटर फोकस दूरी का उत्तल लेंस, 50 सेंटीमीटर फोकस दूरी का अवतल लेंस, 5 सेंटीमीटर फोकस दूरी का उत्तल लेंस या 5 सेंटीमीटर फोकस दूरी का अवतल लेंस। अगर हमने छोटे अक्षरों को बड़ा पढ़ना है तो हम 5 सेंटीमीटर फोकस दूरी के उत्तल लेंस का प्रयोग, ठीक है। अगला देखिए, 15 सेंटीमीटर फोकस दूरी के अवतल दर्पण का उपयोग करके हम किसी बिंब का सीधा प्रतिबिंब बनाना चाहते हैं। बिंब दर्पण से दूरी का परिसर क्या होना चाहिए? प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी होगी? प्रतिबिंब बिंब से बड़ा बनेगा या छोटा बनेगा? इस स्थिति में प्रतिबिंब बनने का एक आरेख खींचिए। अब हमने क्या ध्यान रखना है? 15 सेंटीमीटर फोकल लेंथ है, फोकल लेंथ कितनी है उसकी? अवतल है ना, माइनस पंद्रह सेंटीमीटर। आपको क्या ध्यान रखना होगा? आपको सीधा प्रतिबिंब प्राप्त करना है। सीधा प्रतिबिंब कब मिलेगा? जब वस्तु और फोकस के बीच में हो। कब मिलेगा? जब वस्तु और फोकस के बीच में होगी। तो हम यहाँ लिख देते हैं, अवतल दर्पण पर, अवतल दर्पण में बिंब का सीधा प्रतिबिंब, यहाँ वस्तु लिख देता हूं तो आपको जल्दी से समझ में आ जाएगा। वस्तु का सीधा प्रतिबिंब बनाने के लिए वस्तु तथा के फोकस के बीच रख के बीच रखना होगा, ठीक है। और फोकस दूरी के क्या बताया, फोकस दूरी और ध्रुव के बीच में का परिसर कितना होगा, से पंद्रह सेंटीमीटर। कहाँ रख सकते हैं वस्तु को, यहाँ लिख देता हूँ, वस्तु दर्पण से, से पंद्रह सेंटीमीटर के बीच कहीं भी रख सकते हैं, पंद्रह सेंटीमीटर के बीच कहीं भी रखा जा सकता है। इसका मतलब परिसर कितना हो गया, जीरो से पंद्रह सेंटीमीटर। कितना परिसर हो गया उसका, से पंद्रह पंद्रह सेंटीमीटर। अब प्रतिबिंब कैसा बनेगा, आभासी और सीधा, ठीक है ना। प्रतिबिंब आभासी तथा बड़ा बनेगा, ठीक है। प्रतिबिंब आभासी, सीधा और बड़ा बनेगा। अब इसका हम बना लेते हैं किरण आरेख। अब देखिए हमने यहाँ पर किरण आरेख बनाया है, ये हमारे पास वस्तु है ए बी और ये ए डैश बी डैश इसका प्रतिबिंब बने, ठीक है। आकार में बड़ा बनेगा, सीधा बनेगा। ध्यान में आ गया होगा आपको। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न स्थिति में प्रयुक्त दर्पण का प्रकार बताइए। किसी कार का अग्रदीप यानी कि हेडलाइट जो होती है, कहे उसमें कौन सा लेंस लगता है, अवतल का लगता है, अवतल दर्पण लगेगा वहां पर ताकि किरणें फैल जाएं, ठीक है। किसी वाहन का पश्च दृश्य देखने के लिए उत्तल लेंस लगेगा, ठीक है, ताकि हमें विस्तृत क्षेत्र नजर आए। और सौर भट्टी में अवतल दर्पणों का प्रयोग किया जाता है। सौर भट्टी में काहे का प्रयोग करते हैं, अवतल दर्पण का। अब उसका कारण क्या है, पहले में हम क्या लिखेंगे, किसी कार का अग्रदीप अवतल दर्पण, अग्रदीप पर अवतल दर्पण लगा ताकि प्रकाश किरणें फैल सकें, ताकि प्रकाश की किरणें फैल सकें, ठीक है ना। तभी हम आगे अच्छे से देख पाएंगे अगर प्रकाश की किरणें फैल जाएंगी। अगर प्रकाश की किरणें कम जगह पे जाएंगी तो हम आगे अच्छे से नहीं देख पाएंगे, ठीक। और सेकंड में क्या लिखेंगे, जो पश्च दृश्य है में आप क्या लिखेंगे, किसी वाहन का, वाहन का पश्च दृश्य देखने के लिए लिए तल दर्पण का प्रयोग करेंगे ताकि क्या फायदा होगा उससे, ताकि प्रतिबिंब सीधा और विस्तृत क्षेत्र का दिख सके, विस्तृत क्षेत्र का दिखाई दे सके, है ना। ज्यादा क्षेत्र दिखाई देना चाहिए और सीधा दिखना चाहिए, ठीक। और सौर भट्टी में क्या लिखेंगे हम, सौर भट्टी में अवतल दर्पण का प्रयोग करेंगे ताकि ये की किरणें ये की किरणें केंद्रित, है ना, ये की किरणें केंद्रित, ठीक है। आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों। ये हम एक please like share and subscribe my channel. Thank you, have a nice day.
रूप है प्रचंड तू आरंभ तू ही अंत, तू सृष्टि का रचयिता मेरे भोलेनाथ जी, नाथ जी।